आप देख रहे हैं साधना न्यूज और मैं हूँ आपके साथ रीना बुलेटिन की सुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ बड़ी ख़बर आपको 36 गड़ के राइपूर से बताने हैं जहां राज्य सभा के लिए 36 गड़ से बीजेपी ने बनाया उम्मीदवार राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को भारती जुनता पार्टी ने बनाया अधिक्रित उम्मीदवार इस ख़बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ आरके गांधी जुड़ गया है राज्य सभा के लिए 36 गड़ से बीजेपी ने नया उम्मीदवार बनाया है राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को क्या कुछ जानकारी है चुनाव आये उन्हें 56 राज्य सभा सीटों पर चुनाव तरीकों का एलान किया है और ऐसे में बीजेपी ने 36 गड़ से राजा देवेंद्र पताप सिंग को राज्य सभा का उम्मीदवार यहां बनाया है किंद्री ने तित्री ने देश के सभी राज्य जहां राज्य सभा का चुनाव होना है वहां ले किंडिडेट की ये गोसना हुई है और 36 गड़ की जो राज्य सभा सांसते स्वरोश पांड़ का कारकाल अपैल में खत्म होने का है और ऐसे में चुनाव रायोग ने भी राज्य सभा की इस एक सिट ले चुनाव का ऐलान किया है उनमें पंदर राज्यों में चुनाव होने है जिसमें 36 गड़ी सामिल है और यहां सिर्फ एक सीट पर वोटी होगी तो साथी ने आपको यहां पर बता दू कि स्वरोश पांड़ का कारकार जिस्ता से पूरा हो रहा है और 27 फरवरी को सुबर नोबे से साम चार बज़े तक मद्दान होना है नमांकर की जो अंतिन तारिक रखी गई है वो 15 फरवरी है और 27 फरवरी को पर नाम आ जाएंगे तो पहली निवाची तरह साबा सांसत बनी थी यहां पर स्वरोश पांड़े पहली निवाची शांसत बनी थी इस दोरान बीजेपी को 49 विड़ाइक ते साम चार बोट मिले थे और इस तरह से निविरोध चुनाओ होता रहा है लेकिन पिछली बार कॉंग्रेस ने लेकराम साओ को मौका दिया था लेकिन उन्हें भी तक आदे चलते पाटी विड़ाइकों के ही पूरे वोट नहीं बिले थे तो रासवा के उमिद्वार के लिए जिस तरह से राजा देविन परताफ सिंग की नाम भी गोस्ना हुई है और बताईए जा रहा है कि जराइगर के मराजर चकदर सिंग के प्रफोतर है जीला पच्चाह सदस है वे आरेसेस के जीला संक्यालग विरा चुके है एजरेलिमंत्राले में वे सदाकार समिती के सदस भी थे और साथ ही गोंड आजिवासी वरक से भी आते है और बाना ये जा रहा है कि उनके चैन में मुक्रमंत्री विश्नु देश आए कि आहम उनका रही है और एक दो दिन में आकर अपना नमांकर दाकिल करेंगे तो कि नमांकर की जो अंतिन तारीक है वो पंदरा फ्रवरी है तो लिहाजा उनके नमांकन की सुखबगाड भी यहाँ पे सुरू हो गई है और सर्गुजा से जहां सर्गुजा सबबाग से मुक्रमंत्री विश्नु देश आया आते हैं तो लिहाजा उसी छेदर से यहाँ पे रासभा जो सांसत के प्रप्यासी का चयन भी बीजेपी ने किया है जानकारी के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद तो बड़ी खबर आपको छतीसगड के राइपूर से बता रहे हैं जहां राज्य सभा के लिए छतीसगड से बीजेपी ने बनाया उम्मीद्वार राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को भारती जवन्ता पार्टी ने बनाया अधिकृत उम्मीद्वार तो यह बड़ी खबर आपको छतीसगड के राइपूर से बता रहे हैं जहां राज्य सभा के लिए छतीसगड से बीजेपी ने बनाया उम्मीद्वार राजा देवेंद्र प्रताप सिंग को भारती जवन्ता पार्टी ने बनाया अधिकृत उम्मीद्वार